शब्द। शब्द वर्णमाला के वर्णों के सही मेल को शब्द कहते हैं। शब्दों को बनाने के लिए वर्ण, स्वर और व्यंजन का प्रयोग किया जाता है। सभी शब्दों का कोई ना कोई अर्थ होता है, जैसे नैन, कमल, चमन, गरम आदि। सभी वर्णों को सही क्रम में लगाया जाए तो ही उसका कोई ना कोई अर्थ निकलता है। अगर शब्दों को सही क्रम में ना लिखा जाए तो उसका कोई अर्थ नहीं होगा। शब्द जिनका सही अर्थ न हो उन्हें सार्थक शब्द कहते हैं। शब्द जिनका कोई अर्थ ना हो उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं। तो बच्चों, हम यह कह सकते हैं कि दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल को ही शब्द कहते हैं। इसलिए अर्थ के आधार पर शब्द दो तरह के होते हैं। सार्थक शब्द जिनका सही अर्थ हो, जैसे गमला, धोती, तारा आदि। निरर्थक शब्द जिनका कोई अर्थ न हो, जैसे जारा, हमल, रग आदि।
For more entertainment, log on and subscribe to www.youtube.com slash Venus Kids World.